तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सभी दोस्तों? देखो, राजस्थान की जो भी किसान है उनके लिए अच्छी योजना शुरू की गई है राजस्थान के मुख्यमंत्री जी के द्वारा। अब देखो, जो भी राजस्थान के किसान है जिनके पास ट्रैक्टर है, उनके जो यंत्र होते हैं उनको खरीदने के लिए सरकार के द्वारा आपको सब्सिडी वो दी जा रही है। अब जो भी राजस्थान का किसान है, किसी भी जिले से बिलोंग करता है, वो इसमें आवेदन कर कर लाभ ले सकता है। देखो, आप आवेदन फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द कर लीजिए, क्योंकि तेरह तारीख लास्ट है फॉर्म भरने की। जो भी आवेदन करना चाहता है किसान है। देखो, अगर आप कोई भी यंत्र खरीदते हैं अपने जो ट्रैक्टर वगैरह खेत के अंदर काम करने के लिए, तो उसके आधे पैसे सरकार के द्वारा दिए जाएंगे और आधे पैसे आपके खुद के लगेंगे। तो आधे पैसे की बचत करने के लिए आप इस योजना में आवेदन कर कर और लाभ ले सकते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये शुरू किया गया है और इनकी जो लास्ट डेट है वो तेरह तारीख रखी गई है। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन कर लीजिए। मैं आपको सारी जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा, कितना आपको अनुदान मिलेगा और किस किसान को मिलेगा, कौन इसके लिए आवेदन फॉर्म भर सकता है। अब हमारे बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया। अब चलते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो आ चुके हैं आप बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। देखो, किसान के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज है वो निकल के आई है। अब किसान कृषि यंत्र लेने के लिए किसानों को सरकार के द्वारा सब्सिडी है वो दी जा रही है। अब देखो, इसमें जो राजस्थान के मुख्यमंत्री है भजनलाल शर्मा ने किसानों के लिए बड़ी राहत वो दी गई है। अब इसमें सभी जो मिशन ऑन एग्रीकल्चर जो मैकेनाइजेशन योजना के तहत ये ये योजना शुरू की गई है किसानों के लिए और कार्यों के लिए सुगम बनाने के लिए। ये किसानों को प्रावधान अंतर्गत किसानों को आधुनिक कृषि यंत्र है अनुदान मिलेगा। इससे किसानों पर आर्थिक भार है वो कम पड़ेगा, क्योंकि जो भी सामान वगैरह लेते हैं उसमें पैसे का खर्च होता है किसान को, तो आधे पैसे सरकार के द्वारा वहन की जा रही है। अब देखो, कृषि कार्य आसान हो जाएगा जिसमें किसानों की आय में वृद्धि भी होगी। अब राजस्थान की कृषि आयुक्त कन्हैयालाल स्वामी ने बताया है कि इस योजना के अंतर्गत राज्य के लगभग छियासठ हजार किसानों को बीस करोड़ रुपए का अनुदान है वो दिया जाएगा, जिसमें कृषि यंत्र पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, लघु सीमित और महिलाएं किसानों के लिए ट्रैक्टर की बी एच पी के आधार पर लागत आपको अधिकतम पचास परसेंट का अनुदान है। अन्य श्रेणी के कृषकों का लागत है चालीस परसेंट अधिकतम आपको अनुदान है वो दिया जाएगा। देखो, इसमें जो अनुसूचित जाति वगैरह के जो किसान हैं और अनुसूचित जनजाति के किसान हैं, उनके सीमित जो महिलाएं किसान हैं उनको पचास परसेंट अनुदान मिलेगा, बाकी जो किसान हैं उनको अधिकतम चालीस परसेंट का अनुदान है वो दिया जाएगा इस योजना के तहत। अब देखो, आप बोलेंगे इसमें फॉर्म आपको अप्लाई कैसे करना है, उसकी भी मैं आपको जानकारी बताऊंगा कि आपको फॉर्म है वो कहाँ से अप्लाई करवाना है। राजस्थान सरकार के द्वारा किसानों को कृषि यंत्र खरीदने पर पचास परसेंट तक अनुदान है वो दिया जाएगा। खेती किसानों के लिए किसानों द्वारा बुआई जु, जो जुटाई है, बिजाई है, जिससे कठोर कार्य किए जाते हैं। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो आपके ऑनलाइन आवेदन परम है वो हो गए हैं और अब किसान राज्य किसान साथी पोर्टल पर ई मित्र के माध्यम से आप अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म आप भरवा सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो तेरह सितंबर तक रखी गई है। देखो, आपके पास दो से तीन दिन का समय और बचा है। अगर आपने आवेदन नहीं किया है, नहीं पता था, तो आप आवेदन कर लीजिए।
आपसे आवेदन नहीं हो पाएगा। आप, आपको जो ई मित्र पोर्टल है, ई मित्र सेवा केंद्र है, वहाँ पे आपको जाना है, जहाँ पे किसान राज जो साथी पोर्टल है उसके माध्यम से जो ई मंत्र, जो ई मित्र संचालक है वो आपका आवेदन फॉर्म भर सकता है। अब देखो इसमें जो कृषि किसान है उनके लिए क्या और अपडेट है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए जो भी किसान है राज्य किसान साथी पोर्टल पर ई मित्र के माध्यम से अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरवा सकते हैं और आवेदन करने की तिथि है वो तेरह सितंबर तक रखी गई है। लघु एवं सीमित कृषि के किसानों को ऑनलाइन आवेदन करने से पहले आपके पास कौन कौन से दस्तावेज होने चाहिए। देखो आपके पास अपना जन आधार कार्ड होना चाहिए। जो भी किसान है, लघु एवं सीमित किसान है जो जुड़वाना आवश्यक है। अब जो भी किसान है आवेदन करते समय अपनी जन आधार कार्ड जमाबंदी है उसकी नकल, कृषि यंत्र का जो आपकी जो दस्तावेज है वो क्या क्या आप लेना चाहते हैं उसके अनुसार आपको अपना आवेदन फॉर्म भरवाना पड़ेगा। बाकी आपको जानकारी मित्र वाला दे देगा, वहाँ से आप ले सकते हैं और वहाँ से अपना आवेदन फॉर्म भरवा सकते हैं। इस योजना का लाभ आप ले सकते हैं। बाकी और जानकारी मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें और क्या अपडेट आई है जो भी किसान उनके लिए। देखो एक जन आधार कार्ड उससे एक ही जो व्यक्ति है, एक किसान, उसका ही आवेदन होगा। ऐसा नहीं है कि एक जन आधार कार्ड से दो व्यक्ति आवेदन कर सकते हैं। ओनली एक जन आधार से एक आवेदन करेगा। एक किसान को एक प्रकार की जो कृषि यंत्र उस पर तीन वर्ष की अवधि के लिए केवल एक बार अनुदान मिलेगा। किसानों को एक वित्तीय वर्ष में एक ही कृषि यंत्र पर अनुदान दिया जाएगा। प्रशासनिक स्वीकृति जारी करने से पहले खरीदे गए पुराने यंत्र और अनुदान वो नहीं मिलेंगे। क्या आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया और उसके बाद में आप अपना कोई भी कृषि यंत्र है वो खरीदते हैं तो आपको उसका अनुदान नहीं मिलेगा। जैसे ही जो प्रशासन कार्यालय वहाँ से आपके पास कोई रिपोर्ट आएगी, जानकारी आएगी, उसके बाद में ही आपको अनुदान दिया जाएगा और आपको ये जो कृषि यंत्र है वो उसके बाद में आपको खरीदना है। उससे पहले खरीदेंगे तो स्वीकार नहीं की जाएगा, आपकी जो अनुदान दिया जाएगा उसके द्वारा ही केवल स्वीकार होंगे। कृषि यंत्रों का अनुदान के लिए किसानों के लिए नाम, भूमि और ट्रैक्टर जो चलित यंत्र है अनुदान के लिए ट्रैक्टर का रजिस्ट्रेशन और आवेदन किसान का नाम होना अनिवार्य है। जिसके पास ट्रैक्टर है वही अनुदान करेगा किसान, जिसके पास नहीं है वो आवेदन नहीं करेगा। किसानों को प्रचलित ट्रैक्टर संचालित जो सभी प्रकार की कृषि यंत्र जैसे आपकी जो काम में आने वाली चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें आपको पता है कौन कौन सी चीज़ें जो भी किसान है जो पिलाव वगैरह आपके हल वगैरह आते हैं उनको अनुदान दिया जाएगा। किसानों द्वारा कृषि यंत्र की पंजीकृत फॉर्म के खरीदने के बाद सत्यापन के बाद अनुदान उनके जन आधार कार्ड से जो जुड़े बैंक अकाउंट है उसमें ट्रांसफर की जाएंगे। किसानों को कैश पैसे नहीं दी जाएंगी। जो भी किसान जन आधार कार्ड से जुड़ा हुआ बैंक है उसमें पैसे दिए जाएंगे, किसानों के अकाउंट में भेजे जाएंगे। तो ये अपडेट है सभी किसानों के लिए, जो भी राजस्थान के किसी भी जिले से बिलोंग करते हैं वो अपना आवेदन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जानकारी आप अपनी मित्र केंद्र पर जाकर ले सकते हैं और वहाँ से जो किसान साथी पोर्टल है वहाँ से अपना आवेदन फॉर्म भरवा सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Group का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे जो भी अपडेट आती है आपको मिलती रहेगी।